Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, fully automatic washing machine Samsung की है, चाहे वो टॉप लोड हो या फिर फ्रंट लोड हो, उसमें अगर डीसी का error code शो हो रहा है तब आप कैसे उसको solve कर सकते हो। मैंने क्या किया, इसमें फिक्स सॉल्यूशन दिया और आप एक ही बार में इसको ट्रेस कर सकते हैं। आपको क्या करना है, बस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जिससे कि आपको जो इन्फॉर्मेशन दो वो अच्छे से प्रॉपर तरीके से समझ आना चाहिए। एक तो आप नॉर्मली जब कपड़े डालते हैं उस समय उसका जो डोर होता है ओपन करते हैं तब error code D C error code show होता है। अगर आपका वो नॉर्मली है और आप उस समय परेशान हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आपको दरवाज़ा बंद करेंगे, उसके बाद जो डीसी का error code है वो मतलब रिमूव हो जाएगा। उसके बाद भी अगर आपका डीसी error code आ रहा है, शो हो रहा है आपकी display पे, तो वहाँ पे क्या होता है, एक जो होता है डोर लॉक होता है, डोर स्विच होता है, ठीक है। वहाँ पे डोर स्विच में क्या होता है, बहुत ज़्यादा कार्बन होता है या फिर डोर स्विच क्रैक हो जाता है या फिर डोर स्विच जो होता है वहाँ पे वायर कहीं से कट जाता है, ये दिक्कतें आती हैं। तो आपको क्या करना है, डोर स्विच अगर वहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा कार्बन है उस कार्बन को रिमूव कर दें, डोर स्विच ओपन करके आप अच्छे से उस कार्बन को रिमूव कर सकते हैं, आपकी जो प्रॉब्लम है वो solve हो जाएगी। अगर डोर स्विच आपका कहीं से टूट गया या फिर क्रैक हो गया तो आप उसे क्या करें, रिप्लेस कर दें और डोर स्विच जब आप रिप्लेस कर देंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो solve हो जाएगी। आपकी वायरिंग कहीं से कट गई, चूहों ने काट दिया या फिर वायर कहीं से कट गया, इस कंडीशन में भी आपका डीसी error code शो होगा। तो आप वायरिंग को चेक कर लें प्रॉपर तरीके से कि वायरिंग हमारी कहीं से कट तो नहीं गई या फिर चूहों ने तो नहीं काट दिए, तो आप वायरिंग को चेक कर लें। अगर वायरिंग भी ठीक है और आपका डोर स्विच भी ठीक है, कार्बन भी नहीं है, सब कुछ मतलब एकदम ठीक है ठीक से, तो वहाँ पे आप चेक करें। डो जो टॉप उठाएंगे उसका top load washing machine का टॉप पूरा बाहर करेंगे, उसके बाद एक अंदर सेंसर होता है, सेंसर को चूहे काट देते हैं तब भी ये दिक्कत आती है। अगर आपका सेंसर भी ठीक है, ये सारी कुछ बिल्कुल जो कुछ मैंने बताया वो सब कुछ ठीक है, एकदम प्रॉपर तरीके से अच्छे से है, चाहे वो आपका डोर स्विच हो या फिर डोर स्विच में कार्बन भी नहीं है और आपकी वायरिंग भी ठीक है, सेंसर भी ठीक है, उसके बाद भी डीसी का error code शो हो रहा है, तो इस कंडीशन में आपकी पीसीबी फॉल्ट है। आपको क्या करना है, बस पीसीबी को रिपेयर करा देना। अगर रिपेयरेबल है तब रिपेयर करा दें, वरना आप पीसीबी को रिप्लेस करना पड़े, आपकी जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट solve हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.